नमस्कार, मैं Dushyant Singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। इसके साथ साथ आपकी uppcs प्री की तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। आप सभी जानते हैं कि इस चैनल के माध्यम से आपको विशेष रूप से uppcs प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन की रिवीजन क्लासेस लगातार प्रोवाइड कराई जा रही है। अब तक पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन पर चौंतीस क्लासेस हम कर चुके हैं। ये पैंतीसवां क्लास है जिसमें हम बात करेंगे inter_state_relations या अंतर्राज्यीय संबंधों के विषय में। पिछली क्लास में हमने केंद्र राज्य संबंधों के विषय में बात की थी। केंद्र राज्य संबंधों में चाहे विधायी संबंध हो, चाहे प्रशासनिक संबंध हो, चाहे वित्तीय संबंध हो, सभी को हमने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है, समझा है, डिस्कस किया है। अब यहाँ पर एक चीज़ विशेष रूप से आपको बताना चाहूँगा कि पिछला वाला टॉपिक केंद्र राज्य संबंध और ये जो अभी आप पढ़ रहे हैं अंतर्राज्यीय संबंध, दोनों ही टॉपिक जो हैं, दोनों ही चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और ये आप समझेंगे अगर आप uppcs के previous_year_papers लगा रहे हैं या पढ़ रहे हैं, मैं भी आपको करा रहा हूँ, तो वहाँ से आप देखेंगे तो ऐसा कोई वर्ष नहीं है जब इन दोनों चैप्टर से क्वेश्चन ना पूछा गया हो। तो बहुत छोटे-छोटे टॉपिक हैं। वैसे तो केंद्र राज्य संबंध या अंतर्राज्यीय संबंध अपने आप में थोड़ा सा बड़ा हो जाता है अगर इसको हम मेंस पर्सपेक्टिव से पढ़ते हैं, लेकिन हम यहाँ प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं तो केवल फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन पर हम ज़्यादा फोकस करेंगे। तो दोनों ही चैप्टर्स मैंने बहुत कम समय में आपको यहाँ से कराए हैं, तो दोनों को अगर आप पढ़ते हैं तो दो से तीन प्रश्न आपके यहाँ से बिल्कुल पक्के हैं। तो बिल्कुल ठीक तरीके से इसको पढ़ना है और मैं बताता चलूंगा कि प्रश्न आपको कहाँ से पूछा जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अंतर्राज्यीय संबंधों की जब भी बात आती है सर, तो एक चीज़ आपको यहाँ से समझना बहुत ज़रूरी है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे संविधान में अंतर्राज्यीय संबंधों के विषय में ना तो कोई पार्टिकुलर चैप्टर है और ना ही कोई पार्टिकुलर भाग है। यानी संविधान के किसी भी विशेष भाग में या किसी विशेष अध्याय में केवल अंतर्राज्यीय संबंधों की बात नहीं की गई है। जब भी हम inter_state_relations की बात करते हैं तो संविधान के अलग-अलग भागों में, संविधान के अलग-अलग हिस्सों में, संविधान के अलग-अलग आर्टिकल्स में आपको विभिन्न प्रावधान मिलते हैं जो अंतर्राज्यीय संबंधों से जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, तो वो सभी चीज़ मैंने यहाँ पर इकट्ठा करी है और इसमें से वैसे तो बहुत सारे प्रोविजंस हैं, लेकिन वही प्रोविजंस हम देखेंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि संविधान का जो भाग ग्यारह है उसमें एक आर्टिकल है दो सौ तिरसठ। आर्टिकल दो सौ तिरसठ किसकी बात करता है? inter_state_councils की बात करता है, अंतर्राज्यीय परिषद की बात करता है। यहाँ पर मैं केवल आर्टिकल के बारे में बता रहा हूँ, इसी वीडियो में नीचे हम अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राज्यीय परिषद जो होती है उनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे कि इनकी संरचना किस तरीके से होती है, इनका निर्माण किस तरीके से होता है, इनका संगठन किस तरीके से होता है, तो वो नीचे इसी वीडियो में हम पढ़ेंगे। अंतर्राज्यीय परिषद अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रश्न यहाँ से पूछा गया है क्योंकि ये अंतर्राज्यीय संबंध के अंतर्गत आता है। तो आपने देखा होगा अभी रिसेंटली मैंने जो पिछला पेपर कराया था उसमें भी अंतर्राज्यीय परिषद से जुड़ा हुआ क्वेश्चन था। हालांकि मैंने previous_year_papers वाले सेक्शन में भी अंतर्राज्यीय परिषद को पूरी तरीके से विस्तार से उसकी एक्सप्लेनेशन में मैंने इसको बता दिया है, लेकिन फिर भी आप यहाँ दोबारा समझ सकते हैं। तो संविधान के भाग ग्यारह में एक आर्टिकल दो सौ तिरसठ है जो बात करता है किसकी? अंतर्राज्यीय परिषद की। इसी भाग में यानी भाग ग्यारह में ही एक आर्टिकल दो सौ है, ये नदी जल विवादों से संबंधित है। नदी जल विवादों से जुड़े हुए जितने भी उपबंध होते हैं, प्रोविजंस होते हैं, वो इसमें दिए गए हैं। जैसे आपने देखा होगा, एक नदी किसी राज्य से होकर के निकल रही है, फिर वो दूसरे राज्य में प्रवेश कर रही है, तो कभी-कभी उसके जल बंटवारे को लेकर के विवाद हो जाते हैं। तो उससे जुड़े हुए जो प्रोविजंस हैं वो भाग ग्यारह के आर्टिकल दो सौ बासठ में दिए गए हैं। इसी भाग का यानी भाग ग्यारह का ही एक आर्टिकल है दो सौ इकसठ। ये क्या करता है, जो अलग-अलग राज्य होते हैं उनमें एक दूसरे की प्रशासनिक और न्यायिक कार्रवाइयों को वैधता प्रदान करने के लिए निर्देश देने का काम करता है, डायरेक्शन देने का काम करता है। और अंतर्राज्यीय संबंधों के पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है दो सौ इकसठ को। ठीक है, इसमें बहुत सारे प्रोविजंस दे रखे हैं प्रशासनिक न्यायिक कार्रवाइयों से जुड़े हुए। संविधान के भाग तेरह में आर्टिकल 301 से लेकर के 307 तक अलग-अलग राज्यों के बीच में आपसी जो व्यापार होता है, ट्रेड होता है, वाणिज्य से संबंधित जो प्रोविजंस हैं वो इसमें दे रखे हैं भाग तेरह में। भाग पांच में एक आर्टिकल है 131, ये सर्वोच्च न्यायालय की मूल अधिकारिता के विषय में बताता है। जैसे कि विभिन्न राज्य हैं, अलग-अलग राज्य हैं, उनके बीच में कोई कानूनी मतभेद हो जाता है तो उसका समाधान कौन करेगा, उस समाधान करने की जो अंतिम या सर्वोच्च शक्ति किसको दी गई है, सर्वोच्च न्यायालय को दी गई है। तो इस चीज के बारे में उपबंध करता है आपका भाग पांच का आर्टिकल 131। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है तो याद रखेंगे इसको। अब जैसे कि अभी हम बात कर रहे थे स्टार्टिंग में अंतर्राज्यीय परिषदों की, तो उसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कि इंटर स्टेट काउंसिल्स क्या होती हैं, किस तरीके से ये काम करती हैं। इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में प्रोविजंस दे रखे हैं आर्टिकल 263 में। ठीक है, तो राष्ट्रपति जो होता है वो अंतर्राज्यीय परिषदों का गठन करता है। सबसे पहली चीज आपसे पूछा जा सकता है कि इंटर स्टेट काउंसिल या अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किसके द्वारा किया जाता है, राष्ट्रपति के द्वारा। कोई भी ऐसा मामला है, कोई लोक, लोक हित या लोगों की आ, कह सकते हैं लोगों के हित से जुड़ा हुआ कोई मामला है, तो उस पर राष्ट्रपति जो है किसी भी इंटर स्टेट काउंसिल का गठन कर सकता है। काम क्या क्या करती हैं ये परिषदें? राज्यों के बीच में कोई विवाद उत्पन्न हो जाए उसकी जांच करना, उन पर सलाह देना, कुछ या सभी राज्य या एक जैसे केंद्र की बात करें और केंद्र या अलग-अलग राज्यों के बीच में कोई सामान्य हित, उनके कॉमन बेनिफिट से जुड़ा हुआ कोई मामला है, उनका अन्वेषण करना, उनकी इन्वेस्टिगेशन करना और उस पर विचार विमर्श करने का काम जो है वो इंटर स्टेट काउंसिल का होता है। अंतर्राज्यीय विषयों से संबंधित नीतियां, कार्रवाइयां, उनमें सुसमन्वय समन्वय जो है वो स्थापित करना और स्थापित करने की संस्तुति करने का काम जो है अंतर्राज्यीय परिषदों का होता है। संगठन की बात करें तो इसका अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। पहली बार कब इसकी स्थापना हुई थी अंतर्राज्यीय परिषदों की, तो वो 1990 में हुई थी।
सदस्यों की बात करें, देखिए अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री हो गए, सदस्य कौन कौन होता है? प्रधानमंत्री तथा उनके द्वारा मनोनीत कैबिनेट मंत्री लेवल के छह मिनिस्टर, सभी राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों के जो मुख्यमंत्री और जो प्रशासक होते हैं, राज्यपाल होते हैं, वो इसके क्या होते हैं, सदस्य होते हैं। और एक चीज़ और महत्वपूर्ण ये है कि एक वर्ष में कम से कम इसकी तीन बार जो बैठक है वो आयोजित की जाती है अंतर्राज्यीय परिषद की, ये आप याद रखेंगे। एक टर्म और आता है आपका क्षेत्रीय परिषद है, zonal council, यहाँ से भी प्रश्न पूछा गया है। इन परिषदों का उद्देश्य विभिन्न राज्यों के बीच पारस्परिक संवाद कायम करना, आपसी बातचीत जो है कायम करना और राज्यों के आपसी विवादों को अपने लेवल से सुलझाने का प्रयास करना है। ये सांविधिक निकाय हैं। सांविधिक निकाय का मतलब क्या होता है? ऐसी बॉडी, ऐसा निकाय जिनका गठन संसद के द्वारा एक अधिनियम बना करके किया जाता है, वो होता है सांविधिक निकाय। और संवैधानिक निकाय कौन से होते हैं? जिनका उल्लेख या जिनसे जुड़े हुए प्रोविजन संविधान में दे रखे हैं। तो दोनों में थोड़ा सा अंतर आपको समझना है। संवैधानिक निकाय और सांविधिक निकाय दोनों अलग अलग चीज हैं। सांविधिक निकाय वे निकाय हैं जिनका गठन संसद के द्वारा कोई एक्ट बना करके, संसद के द्वारा कोई अधिनियम बना करके किया जाता है। तो ये प्रश्न इस तरीके से पूछा गया था पीसीएस में कि क्षेत्रीय परिषदों का निर्माण किस तरीके से किया गया है। तो ऑप्शन में दिया गया था कि संसद के द्वारा एक्ट बनाकर या संसद के द्वारा अधिनियम बनाकर। तो इस तरीके से छोटी-छोटी चीज़ें जो यहीं से बनती हैं। मैं आपको बिल्कुल ईमानदारी से कह रहा हूँ, अगर किसी ने ये सीरीज स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक देखी होगी या अभी जो कुछ वीडियोस बची हैं वो सारी वीडियोस वो देखेगा, तो निश्चित रूप से पॉलिटी कोई छोटा-मोटा सेक्शन नहीं है पीसीएस के अंतर्गत 20 प्लस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन आपको इसी सीरीज से मिल जाएंगे। ज़्यादा कुछ मैं मतलब बातें करना मुझे आता नहीं है कि मैं आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर कुछ लिख के दे दूँ, स्टाम्प पर लिख कर दे दूँ, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन विश्वास कीजिए, अगर आप इस सीरीज से जुड़े हुए हैं और इसको पढ़ रहे हैं, ध्यान से इसको समझ रहे हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन uppcs प्री में आपको इस सीरीज से मिलेंगे। राज्य पुनर्गठन अधिनियम था 1956 का, उसके माध्यम से क्षेत्रीय परिषदों का गठन किया गया सबसे पहले, ठीक है। और पूरे देश को पांच क्षेत्रों में बांट दिया गया। वो पांच क्षेत्र कौन-कौन से थे? उत्तरी क्षेत्रीय परिषद, केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद, पूर्वी क्षेत्रीय परिषद, पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद और दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद। ये पांच भागों में पूरी कंट्री को डिवाइड कर दिया गया। हालांकि ये जो है इसमें कौन-कौन से राज्य आते हैं ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। अगर कोई ऐसा चांस पड़ जाता है, रेयर केस में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं इसके बारे में तो पूरी इन्फॉर्मेशन देना जरूरी था। हालांकि आपसे थोड़ा ये, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनके मुख्यालय कहाँ पे हैं। उत्तरी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय नई दिल्ली है और इसमें कौन-कौन से स्टेट्स या यूनियन टेरिटरीज आते हैं, तो देखेंगे आप जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, चंडीगढ़, ये उत्तरी क्षेत्रीय परिषद के अंतर्गत आते हैं।
केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद जो है इसका मुख्यालय इलाहाबाद में है और इसके अंतर्गत आते हैं आपके उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय कोलकाता में है। यहाँ पर आते हैं आपके बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और सिक्किम। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय मुंबई में है और इसके अंतर्गत गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, दादर एवं नगर हवेली, दमन दीव इन स्थानों को शामिल किया जाता है। दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय चेन्नई है और इसके अंतर्गत आते हैं आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरल और पुदुच्चेरी। ये पाँच क्षेत्रीय परिषदें आपने देख ली। इसके बाद में एक आती है पूर्वोत्तर परिषद, नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल। संसद के द्वारा पूर्वोत्तर परिषद अधिनियम 1971 पारित किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप 1972 में पूर्वोत्तर परिषद जो है अस्तित्व में आई, जिसका मुख्यालय कहाँ पे है? शिलोंग में है। स्टार्टिंग में इस परिषद के सदस्य थे सात, ठीक है। सात सदस्य कौन कौन से थे? असम, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय और त्रिपुरा। फिर 2002 में इस अधिनियम में एक संशोधन किया गया और आठवें सदस्य के तौर पर सिक्किम को शामिल किया गया। तो वर्तमान में जैसे आपसे पूछा जाए कि पूर्वोत्तर परिषद के सदस्य राज्यों की संख्या कितनी है, तो आठ है। आठवां सदस्य कब जोड़ा गया था? 2002 में। इस परिषद में आठ राज्यों के राज्यपालों और मुख्यमंत्रियों के अलावा भारत के राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत एक अध्यक्ष होता है और तीन अन्य सदस्य शामिल होते हैं, ठीक है। तो अंतर्राज्यीय संबंधों से जुड़ा हुआ जो भी मटेरियल था वो इतना ही है, इससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है। इतना अगर आप पढ़ लेते हैं, यानी केंद्र राज्य संबंध और अंतर्राज्यीय संबंध, इन दोनों वीडियोस को आप कंबाइंड रूप से देखते हैं तो आपके दो से तीन प्रश्न यहाँ से डेफिनेटली फंसेंगे यूपीपीसीएस प्री में। और एक चीज़ मैं आपसे <laughs> फिर आपसे आप अनुरोध करना चाहूँगा, रिक्वेस्ट करना चाहूँगा इस चीज़ की कि जो भी मैं आपको यहाँ से चीज़ें दे रहा हूँ उससे जुड़ा हुआ जो आपका फीडबैक रहता है कि क्लास आपको कैसा लगा, चीज़ें मैं आपको कैसे दे रहा हूँ, आपका समय बर्बाद तो नहीं कर रहा हूँ, बहुत कम समय में मैं आपको मैक्सिमम चीज़ें देने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जो आपकी फीडबैक रहती है, आपका जो भी सुझाव विचार जो भी है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर किया जी किया कीजिए। इसके अलावा आपसे और कोई मेरी डिमांड है नहीं, ठीक है। आपका जो रिव्यू रहेगा, फीडबैक रहेगा, वो मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि उसके आधार पर मैं आपके लिए और ज़्यादा बेहतर तरीके से काम करने का प्रयास यहाँ से लगातार करता रहूँगा। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ क्लास आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।